नवस्कार में थुना विश्करमा देखें जीडिविन्योष आस्ताया या अंदविश्राश उत्तरप्रदेश की खुर्जा में प्राचिन मंदिर सिध्रेश्वर में भगांग सीव के दर्शन करने के लिए भगतों का शैलाब सड़कों पर उमर पड़ा है सावन का अंतिन सोमार और मानता है कि यदि भगतन तंटोती यारी जी सड़कों सरीद के साथ संपर करते हुए मंदिर तब पहुचेंगे और भगवान भोले भगतों के मनोकामनाओं को अवश्पूरा करेंगे आस्था के इस सैलाब में हीदू की सान मुस्लिमी भगतों के शेवा में चुटे हुए हैं और उनका साहब जवाब ना दे इसलिए दूत पर आदि खाने को बेट कर रहे हैं श्रधा के इस सैलाब में प्रशासन और पुलिस्वा अन समाज के लोग इस रधादू के सान पूर सहानफूती रखकर सभी विवस्थाओं का ध्यान रखते हैं मुस्लिम समाज के लोगों ही इस स्विव भगतों की शिवा में लगे हैं 21 शरीष में आसा और अन्धिविश्वास का ये में देखती भी कुछ लोग सोचने को मजबूर हैं कि क्या भगवान स्यू ये सब कुछ देखे हैं और क्या सरीर को कश्ट देकर भगवान मंदर पूरी कर सकते हैं ये प्रश्ण स्रधा के परे हैं पूजा कहां से कहां जा रहे हैं कितना मंदर पुराना है क्या है इसकी दिशेष्टा कास मंदर रहे हैं इसका बहुत मंदर कामने पूरा बढ़ा लगाते हुए कितना दूर पड़ता है यहां से आप आई है काफी दूर है 5 किलो मिटर है अच्छा तो क्या इसकी विशेष्टा क्या है मंदर की कुछ नहीं अपने माननता है डंडोते लगा रहे हैं मननत महांगते बोले बावा सुर जी बैसे बताते हैं इस मंदर पर जो भी आता हूं कि मनोकामना पूर्ण होगी क्या है अच्छा और इसके वरिष्टा यह है पहली दूसरी विशेष्टा यह है कि यहां की चलेरी उसमें कितना भी जल डालो वह कभी भर नहीं सकती है तो चाहां से आप आले हुआ से किती दूरी होगी कम से कम चार किलो चार सासारे चार जोटे-चोटे बच्चे भी दंडोती दे रहे हैं जी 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 सब भोले वावा किरता साइद उस्वान क्या है यह जो आप सेवा कर रहा हूं यह मेरे दोस्ते बच्चे जा रहे हैं सब भाई जा रहे हैं समझे डंडोत्री लगा रहे हैं इसमें उपर वाला बस अल्ला में रोग करेगा जी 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 बोलेगी तो आप क्या समझते क्या चाहते जा रहे हैं सब भा झाल झाल झाल